गुद मॉरिंग डियर सुदेर्स, वेलकम बैग, तोटे आज हम जो टॉपिक करेंगे, वो है पॉलिमराइजेशन रियक्शन ओप अलकेन्स हमने अलकेन में भी बैटा ये टॉपिक किया था, पॉलिमराइजेशन, जिसमें एक पड़ा था, भी जब हम सेम और डिफरेंट टाइप के जो मोनोमर्स हैं, उन्हें बैटे आपस में कम्बाइन करते हैं, तो उस मेतन को नाम दिया गया था, पॉलिमराइजेशन का, अब हमने क्या करना है, अलकेन के अंदर ऐसा करना है, तो देखो इसकी जो डैफिनेशन बैटा रहेगी, ए प्रोसेस इन विच, ए लार्ज नमबर ओफ सेम, और डिफरेंट मोलिकूल्स ओप ए कमपाउंड, कमब हम दिते हैं, पॉलिमराईजेशन, तो हमारे डिली लाइफ में भी अवह से बहुत से पॉलिमर्स है, जिन का यूज हों करते हैं, तो देखे, सबसे पहले, अगर हम बाद करें, तो अपने पास कहरेगा, पॉलिमराइजेशन और इधीन, इसमें क्या होता है यह आपके पास है सी एच तू डबल बॉंड सी एच यह एक मोलिकूल है इधीन का जिसको हम मोनोमर भी ना दिर दें अब इसके जैसे हमने एन मोनोमर्स देने हैं और इन मोनोमर्स की क्या की देने है वियुक्त यह इसमें दिए प्या अर्प लेटर में यह और जो यह एक्व एक रोन है यह शेरिंग कर रहे हैं तो हमोलिक्स होने पर क्रेंगे हमों डिक्स यह आफारो से इदर आधियो अदर आपनेदें और क्या बने राए सिंगल मौट का सियज़ू सिंगल वोड सीज़ू। इसका इलेक्टोन जो यह आया है हमने यहां रिप्रिजंट किया एक पीठा यहां यहां और कितने हैं यह एन मोनोपर से तो को बले मिध्विशन करने पे इस प्रकार के एन मोनोपर अपस में कंबाइन हों। तो जो चेन है वो लार्ज बनती है तो उसको हम इटा इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं विए इस तरह के एन मोनो मरापस पर जुड़ेंगे तो क्या बनता है ये ये बनेगा पॉलिधीन बिए इथीन का मोनो मर्दो इथीन है पॉलिवराजिशन करने पे वो बोलो फीन बनाता है जो आप डेनिलाइट पे यूज़ करते हैं और ये जो पॉलो फीन है बिटा ये अगेन टू टाइप्स ही होती है पॉलो फीन क्लास्टिप्रिकेशन पॉलो फीन फस्ट है एच डीपी लडीपी डैट इस लो डैंस्टी पॉलिधीन फोर सेंट रडैसिन आता है एच भीपी आइप देंस्टी पॉलिधीन आप देखते हैं बेपनी डैली लाइफ में मार्किट से माल लीजे आप कोई समान खरीद रहे हैं तो जो दुकान वाले शोप वाले वो जो समान अपने को डालके देते हैं तो आप देखे, जब आप जाते हैं सबजियां लेने, तो वो जो पॉलोथीन है वेटे, उसकी जो थिकनेस है, वो कम होती है, जबकि आप एक शोरूम पर जाते हैं कपड़े लेने, जो पॉलोथीन वो देते हैं, उसकी थिकनेस क्या होती है, हाई होती है, और ये देखेगा, भी जो low density polythene है उसका जो color है वो भी क्या होगा? light होगा जबकि high density polythene का जो color है वो dark होता है ठीक है जी? तो इसमें हम ज़्यादा बज़र डाल सकते हैं तो कि इसके अंदर हम नहीं डाल सकते हैं तो यह हमारे पास ज़्याद पोलो थीन है इसी प्रकार से आप लोग देखें बिटे भी हम क्या देखते हैं भी जो wire है विजली की जो तार है उसके ओपर एक रवड चड़ी हुई होती है उसको कहते हैं PVC ठीक है? तो वो कैसे बनती है देखो अपने पास है only विनाई chloride यह बनाने हैं PVC तो यह कैसे बनेगा इसके लिए जो मोनोमर वो बेटे लिया जाता है CH2 डबल ओंड शी है इसको नाम दिया गया है विनाई लोग और इसके एन मोनोमर होने लेने हैं क्या करोगे पोलिमराइजेशन तो यह इदर आएगा यह इस पे आएगा अपने पास बिलेगा CH2 सिंगल ओंड शी एच्टू सुरी CH को यह जाता है रोगा और इस तरह के कितने हैं एन तो क्या बनीगा यह बनीगा PVC इसी तरह एक बने आप लोग यूज करते हो पोली टेट्रा लोरो इखाई ली क्या कहा जाएगा पोली टेट्रा फ्लोरो इथाई लीग इसको दूसरा नाम देते है टेट्रोर तो इसका जो फार्मुला है वो है CF2 डवल ओंड CF2 इसी तरह को इसको क्या का जाता है इसको का जाता है टेट्रा फ्लोरो इथाई लीग चार फ्लोरी ने एक इड़ा फ्लोरो दो कार्वने इथ पाइलीन तो इसके भी एन मौनों में देखते हैं को ओल्लिवरायजेस ने करोगे यह इदर आया यह इदर आया क्या बनाओ सिया पू सिंगल मॉन्ड चीए पू यह सिंगल यह सिंगल यह एंड जिसको टैफलोन भी कहा जाता है जो नौन और व्हां को टैट ऑप लिए और आप बनाते हो जो नौन स्थिक भरतन है उनमें खाना चीपकता नहीं है उसमें जो पूटिंग की वही होती है वो इसी की होती है ठीक है से में इसी तरह से अपने पास क्या होता है जो हमारा विजली वाला बोड होता है वोल के उपर उसके ज बेकलाइट और यह बनाने के लिए किसका यूज़ किया जाता है फिनोल और पॉर्मेल्डी हाइड एज सी एज डबल मोर्ड को तो इस तरह की इन दोनों को चोड़ेंगे पोलिमराइजेशन करेंगे तो अपने पास तो होगा बेकलाइट बनेगा मैं और आपके रहे हैं अब यह जो पोलीमर है ओलेशन में जो मोनोमरों फॉर्मेल्डी आइडि तो इस तरह से बहुत सारे जो पॉलीमर है वो हमारी डेली लाइफ के अंदर यूज होती हैं आप लोग देखते हैं भी आजकल जो अफ्टर ओप्रेशन स्टीचीज लगाए जाती है वो हमारे बोड़ी के अंदर ही कैट डीकंपोज हो जाती है तो उसके अंदर भी जो पॉलीमर है जो वो स्टीचीज के लिए थ्रेट का यूज किया जाता है वो इसी के काम आता है हम जो कैपसुल खाते हैं मैडिशन के रूप में वो देखिए हमारे पेट में जाके बिटा ड इसके अंदर दवाई डालके एंकलोज किया वाट तो उसको और वो हमारी बोड़ी में डीकंपोज तो वो भी क्या है पॉलीमर है आप देखते हैं भी जो हम सर्दियों में रिजाई का इस्तमाल करते हैं औरलोन जो उसके अंदर को रूई होती है वो भी इसी के दुआरा का डिफरेंट रूप में जो पॉलीमर है इनका इस्तमाल उपा है अफ्टर देट बेटे हम जो करेंगे वो है यूजिज ऑफ अलकीन वी जो अलकीन है उसके यूजिज क्या है देखे जो लो मेंबर ऑफ अलकीन से बेटे और यूज ऐसे फ्यूल एन इल्यूमिनेट्स नमबर देखा भी इधीर के हमने पॉलीमरेजिसर की तो पॉलो तीर बना इतना यूजफूल है उसी तरह से टाट्वान है हम देखो मौनोमर ले रहे हैं पॉली टाट्राफलो लेए हमने ये बनाया ये यूज और हम रहे बटन सीज और है बैकलाइक से बने हुए तो हर जगह इनक हमारे पास देखते हो आप लोग भी टू टाइपस की बेटे मशीन होती है जिन से वैल्डिंग की जाती है एक तो इलेक्ट्रिसिटी से जो मशीन चलती है एक होती है गैस वैल्डिंग ठीक है जिसमें गैस वैल्डिंग के दवारा उसको स्पार करके और वैल्डिंग की जा तो यह हमारा क्या था अलकीन नेक्स्ट पार्ट जो इसमें हम करेंगे वह हम करेंगे अलकाइन के बारे में अज़िए नेक्स्ट पीटा जो अपना है घर टाइप वह है अलकाइन इसका जो जन्टल फर्डूला है जन्टल फर्डूला सी एंट एस तुन माइनस टू वेयर एंट इस इकल टू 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 एंट यहां मेटा इसके अंदर पूट करते हैं तो इसमें जो फर्स्ट यहां पे वेटे अपने पास इसका मेंबर बनता है वो है इधाइन आप्टर देट फ्रोपाइन विटाइन पैंटाइन इस तरह से वेटा यह चले और जो हम इसका फर्स्ट नेवर लेते हैं इसको एसी टाइलीन भी कहा जाता है और इसका बहुत जगहे पर यूज किया जाता है जो एसी टाइलीन है वेटे इसके इलावा देके हम लोग क्या देखते हैं भी जो अपने पास अलकाइन से यहां पर जो सफिक्स है उसके लिए हम किसका यूज़ करेंगे आइन का इस्तमाल करेंगे जो सफिक्स यहां पर रहेगा तो इसमें जो अपने पास कार्बन कार्बन है उनके बीच में जो ट्रीपल मोंड है वो प्रेजेंट होता ह इसके बाद बैटे अगर हम तरी बाद श्क्रक्चर की तो आप देख रहे हैं भी कार्वन में क्या है ट्रिपल मोन है और ट्रिपल मोन है तो यह कार्वन क्या है और इसके अंदर तो इसके अंदर तो एस करेक्टर है वो 50 परसेंट है और पी करेक्टर की बैटे 50 परसेंट है और जब एस करेक्टर ज्यादा होता है तो वो ज्यादा एसलिक माना जता है तो यह किसकी प्रोपर्टी शो करेगा एसलिक की प्रोपर्टी बैटे शो करता है तो अपने पास तुम देखोगे जो tripl pond है वो विड़े चा होता है? double बोर्ण से greater माना लाता है तो bonn linth की अगर बात की जाये तो bonn linth देखो triple bond की सबसे कम होती है double bond की उससे जादा होती है और single bond की उससे बीजादा होती है क्यों कि ट्रिपल बॉंड में जो कार्बन कार्बन एटम हो एक दूसरे के बहुत कलोज होती है फिर जो डबल बॉंड है उसमें वो दूर होते हैं सिंगल बॉंड में और भी दूर चले जाती है तो हमें इसके अंदर इसको देखना है जो एंगल इसमें बनेगा वह बिटे 180 का बनता है क्योंकि आप देखते हो जो स्वी थ्री एड उसमें कहते हैं 208 इंड यूट का बनता है जो स्पी दू समधी नहीं दूर्ट फिसके अंदर आई यूट ल में तो आई यूट में में आपके पास क्या होगा वर्ड रोट प्लस जो स्केंडरी वह प्राइमरी सफिक्स है उसके केस में जो आईन है हम वो बिटा इसके दम लेगे तो आप लोग सिंपल जैसे देखते हो भी अपने पास है एक दो पार रहे है इस जो प्रिपल होने आई जबकि इसका जो कॉमा नेम है वो है ऐसी टाइन दी इसी तरह से आप लेते हो सी एस ट्री सी प्रिपल गोड़ शी एच यह बनेगा प्रोफ आई ठीक है और हम क्या देखने हैं भी कोई महालवा आपके पास एक ऐसी चेन है जिसके अंदर आपको साइड चेन भी दी गई है तो उस साइड चेन में अगर ट्रीपल गोड़ प्रेजेंट है तो हमें उसे क्या है पैरेंट चेन के रूप में लेना है यह हमने पहले रूल किये हुए है आप क्या करते हो मालो आप एक चेन सिलेक्ट कर लेते हो जबकि ज इसी जमने याद रखनी है मतलब जो अपने पास नेमिंग है वो कहां से शुरू करनी है triple bond से कुछ ऐसा भी हो सकते हैं आपको जो एक्जामपल दिया गया है जैसे यह देखा है जबकि नाम जब लिखेंगे तो अल्फामेटिकली इन पहले आता है तो पैंट टू इन और बन पे क्या है आई इस तरह से बड़ा इसका नाम लिखा जाए यह दू पे क्या प्राप और सौरी थ्री पे रिफे क्या है डूबल डॉड गॉड देखा है अपना प्रैंट थ्री इन एक बन प्रिफ़ल गॉड आई जाए इस चीज बड़ा इसके अंदर बनेगी जो अपने को दी रही है आईसो मेरिजम के अगर बात की जाएं तो आईसो मेरिजम में आप लोग देखते हैं पर हमन तो यहां को देखने हो भी जो फर्ष्ट कारपन है वो ट्रीपल मोड बना अगर किसी को अब जैने करें तो यह देगा यह जो अलकाइन्स है यह आई सो मेरिक होते हैं विद डाई इसमें अगर आपके पास दो डवल बॉन्ड या दो ड्रीपल मोड़ थो अमारे पास क्या लिखा जाएगा इसको डाई इन या डाई आइन लिखा जाएगा तो इसके एक्सांपल भी आप लोगों को दिये गई है लास्ट आजाता है, ring chain isomery, इस में बताते हैं, विजो member of the alkynes है, यह कहते हैं, involved in ring chain isomer with cyclo alkynes, क्या बनाएंगे, cyclo alkynes, तो इसमें आपके पास यह स्टक्चर होगा, यह अपने पास स्टक्चर है, क्या है बटाश साइक्टलो, और इसके अदर यह close है, तीन है carbon prop, लेकिन इसको हम siyklopropene नाम देंगे तो ये बैटा इसके अंदर क्या रहेंगे ring chain आई सो मेरी जमने लाश्ट पॉइंट के अंदर जो आता है वह क्लासिफिकेशन ओफ ऐलकांड तो जो के पास जो अलकाइन से वेटा वो टू टाइप से हो सकता है हम देख रहे हैं और यहांपर कैसा हो गया और यह चीज़ ने पापने को दीए भी जो तर्मिनल पोजिशन पे है उसका नाम को तुम देखे रहे हैं वेटे हमने यहां पे तो दिया वैज़े से यह है इसमें कहाएगा गूट बन आए जब कि जब नोट टर्मिनल पे जाओगे तो क्या पनेगा गूट टू आए यह चीज बेटे इसने दे रखी है और इसके यह एकिट एलाइड के अदर जोड़ता है मतलग यह चीज देट के है सीए सी शी ट्रीपल मौन्ट च तो यह यह आपे टर्मिनल पोजिशन पे टीपल है यह इसको देके जाएगा तो क्या पनेगा सीए सी ट्रीपल मौन्ट दी माइंट तो इसको क्या का रहता है अलके यह इसको नाम दिया लेता है तो यह क्लासिकेसर देगी तो यह था हमारा आज का टोपिक नेक्स्ट करेंगे कल थैंक्यू वेरी मुँच